हे दोस्तों, स्वागत है आप सबका। मैं हूं राहुल, digital marketing expert, motivational speaker, founder of voxmediasolutions.com। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं free website के बारे में। दोस्तों, अगर आप एक स्टूडेंट है, आप एक एंटरप्रेन्योर है, आप एक हाउसवाइफ है, या फिर दोस्तों आप एक जॉब पर्सन है और आप दोस्तों free website बनाना चाहते हैं। अगर दोस्तों आप एक स्टूडेंट है, हाउसवाइफ है और दोस्तों आप एक free website बना के अपना बिजनेस ऑनलाइन स्टार्ट करना चाहते हैं और बिजनेस स्टार्ट करके दोस्तों पैसे कमाना चाहते हैं, या फिर दोस्तों आप एक एंटरप्रेन्योर है, आप एक बिजनेसमैन है, आपका कोई लोकल बिजनेस, अपने बिजनेस को आप ऑनलाइन लेके जाना चाहते हैं, आप अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज दोस्तों ऑनलाइन सेल करना चाहते हैं और दोस्तों उसके लिए आप एक free website की तलाश करें तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको step by step complete guide करने वाला हूं कि आप अपने बिजनेस के लिए दोस्तों free में website कैसे बना सकते हैं, आप free में डोमेन नेम कैसे ले सकते हैं, free में होस्टिंग कैसे ले सकते हैं और दोस्तों कंप्लीटली आप एक free में प्रोफेशनल website अपने बिजनेस के लिए कैसे बना सकते हैं। आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको step by step complete guide करने वाला हूं और दोस्तों मैं आपको कंप्लीटली एक website भी आपको रेडी करके बताने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आपको भी सीखना है कि आप अपने लिए free में website कैसे बना सकते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों अगर आपको ऐसी वीडियोस लगातार देखने हैं, अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग सीखनी है, मोटिवेशनल वीडियो देखना है या बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस लगातार देखने हैं तो चैनल अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे जो आपको रेड बटन का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस पर क्लिक कर लीजिएगा और साथ ही साथ जो बेल आइकन का बटन आएगा उस पर भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और दोस्तों आप ऐसे हमेशा डिजिटल मार्केटिंग सीखते रहे, मोटिवेशनल वीडियो देखते रहें और अपने बिजनेस को ग्रो करते रहें। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूं कि आप अपने बिजनेस के लिए free में website कैसे बना सकते हैं।
दोस्तों free website बनाने के लिए सबसे पहले आपको गूगल पे विजिट करना है और गूगल पे विजिट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है योला डॉट कॉम और उसके बाद दोस्तों आपको सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। सर्च बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों योला डॉट कॉम का जो Official website है, Official साइट है, वो आपके सामने इस प्रकार से खुल जाएगा। दोस्तों योला डॉट कॉम की मदद से आप एक free में website बना सकते हैं। आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं create a professional free website in minutes और यहाँ पे आप देख सकते हैं get lead, sell product and grow your business. दोस्तों योला डॉट कॉम एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसकी मदद से आप free में website बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा, ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, हमने कोई पैसे लेके वीडियो नहीं बनाई, ये सिर्फ और सिर्फ आपके नॉलेज के लिए हम लोग website बना के दिखा रहे हैं। एक और चीज़ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जो नंबर आप देख रहे हैं हमारे वीडियो के ऊपर उस पर आप इस website से रिलेटेड कॉल मत करिएगा, क्योंकि हमारे जो नंबर है वो हेल्पलाइन नंबर नहीं है। हम सिर्फ और सिर्फ कस्टमर और सर्विसेज के लिए हम अपना नंबर प्रोवाइड करते हैं, तो वो सिर्फ और सिर्फ सर्विस नंबर है। अब मैं आपको बता देता हूं दोस्तों योला डॉट कॉम की मदद से आप free में website कैसे बना सकते हैं। दोस्तों योला डॉट कॉम के बारे में मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं, योला डॉट कॉम दोस्तों एक ऐसा प्लेटफॉर्म है या एक ऐसी website है जिसकी मदद से आप free में website बना सकते हैं और दोस्तों आप लीड जनरेट कर सकते हैं, प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं और आपको इसका कोई पेमेंट नहीं देना पड़ेगा, ये बिल्कुल free है। आपको कोई भी एक भी पैसा योला डॉट कॉम का आपको नहीं देना पड़ेगा अगर आप इसकी free सर्विसेज वाली जो भी सर्विसेज ये प्रोवाइड कर रहे हैं अगर आप उनको यूज़ कर रहे हैं तब तक। अब अगर आपको योला डॉट कॉम के बारे में दोस्तों और जानना है तो आप इसको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करिए और आप इसके बारे में और बहुत सारी चीज़ें और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं। ये ईजी टू यूज़ है या फिर जो भी है, देखिए यहाँ पे पावर ऑफ फिक्सेबल है, कस्टमाइज योर साइट है, प्रीमियम फीचर्स हैं इसके अंदर, और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन अगर आपको योला डॉट कॉम के बारे में लेनी है तो आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करिए और इसके बारे में आप कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं। अब मैं दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ कि योला डॉट कॉम की मदद से आप अपने बिजनेस के लिए free में website कैसे बना सकते हैं। दोस्तों free में website बनाने के लिए सबसे पहले आपको योला डॉट कॉम पे क्या करना पड़ेगा, अपना अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी दोस्तों मेरे सामने आपके सामने आ रहा है लॉग आउट का ऑप्शन, क्योंकि मैंने अपना अकाउंट यहाँ पे ऑलरेडी क्रिएट कर रखा है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे अपनी website बनाने के लिए सबसे पहले अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट क्रिएट करने के लिए दोस्तों आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, अपना जीमेल, आपका अकाउंट, आपका नेम और आपको फ़ोन नंबर डालना पड़ेगा। उसके बाद आप इजीली साइन अप कर पाए। तो अभी आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी साइन अप कर रखा है, तो मेरा जो है यहाँ पे डैशबोर्ड खुल रहा है और मैं अब जाऊँगा योला डॉट कॉम पे और मैं एक free website बनाना आपको सिखाऊंगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, free website बनाने के लिए सबसे पहले आपने यहाँ पे साइन अप कर लिया। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाएगा, एक बटन दिखेगा गो टू माई योला, आपको एक बटन दिखेगा, तो इस वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके सामने एक नया डैशबोर्ड खुल गया है जो कंप्लीटली आपका डैशबोर्ड है। आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके जीमेल का अकाउंट है यहाँ पे और आपके जो साइट बिल्डर्स हैं वो भी खुल रहे हैं और ये आपका डैशबोर्ड है, साइट ट्रैफिक है, डोमेन्स है, आपके ईमेल्स हैं, ऑनलाइन स्टोर है, प्राइसिंग वगैरह आपको बहुत सारे ऑप्शन दे रखे होंगे। यहाँ पे ऐड एक कस्टम डोमेन का भी ऑप्शन है, अगर आप अपने कस्टम डोमेन पे इनका प्लेटफॉर्म यूज़ करके free website बनाना चाहते हैं तो आप वो भी बना सकते हैं। यहाँ पे आपको रिपेयर मी डॉट कॉम का एक website भी दिख रहा होगा जो मैंने योला डॉट कॉम की मदद से पहले ही बनाया था और वो अभी यहाँ पे website जो है चल रही है। अगर दोस्तों अब आपको एक website बनानी है तो आप कैसे बनाएंगे अपने बिजनेस के लिए और क्या-क्या आपको करना पड़ेगा वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। देखिए दोस्तों आपका डैशबोर्ड खुलने के बाद आपको यहाँ पे माई साइट्स का ऑप्शन दिख रहा होगा और यहाँ पे आपको एक बटन भी दिख रहा होगा, ऐड न्यू साइट का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। तो इस वाले बटन पे आपको क्लिक करना है, ऐड न्यू साइट वाले बटन पे। ऐड न्यू साइट वाले बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको दिखेगा सिलेक्ट ए website टेम्पलेट। आप अपनी website को कैसा लुक देना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप टेम्पलेट या थीम आप दोस्तों योला डॉट कॉम की मदद से आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी कैटेगरीज दी है, अगर आपको कैटेगरीज चूज करनी है अपने बिजनेस और सर्विसेज के अकॉर्डिंग तो आप यहाँ पे देखिए ब्राउज वाई कर सकते हैं। ऑल टेम्पलेट्स अगर आपको यूज़ करना है, business, online store, portfolio, musician, food and restaurant, travel, tourism, event, personal, बहुत सारे ऑप्शंस आपको दे रखे हैं। जो भी आपको यूज़ करना है वो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा प्लेटफॉर्म यहाँ पे यूज़ करना है। मेरा दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, मेरा एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी है, डिजिटल मार्केटिंग कंपनी है, मैं डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट हूँ। तो मैं डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड आपको एक website आज आपको डिज़ाइन करके दिखा देता हूँ, आपको सिखा सिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पे एक सबसे पहला जो प्लेटफॉर्म, सबसे पहला जो टेम्पलेट है उसी को मैं यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ। तो मैंने इस टेम्पलेट पे क्लिक किया, तो आपको क्या करना है, टेम्पलेट पे क्लिक करना अपने अकॉर्डिंग। टेम्पलेट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आप इस टेम्पलेट का प्रीव्यू देख सकते हैं। आप इसको देख सकते हैं कि आपका जो टेम्पलेट होगा वो कैसा दिखेगा आपकी website के अंदर।
तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो टेम्पलेट है। वैसे दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आप एक लैंडिंग पेज वाला website बना सकते हैं, सिर्फ आपको वन पेज का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों अगर इसको कस्टम डिज़ाइन करना है इस, आ, आ, इस थीम को, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यूज़ दिस थीम का ऑप्शन आपको दिख रहा है, तो इस वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा और यहाँ से आपकी website को क्रिएट करने का स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस भी स्टार्ट हो जाएगा। अभी सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है what type of website you are creating. आपका जो भी बिजनेस है, सर्विसेज है, प्रोडक्ट है, उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आपको यहाँ पे चूज करना है। तो मेरा क्या है, एक डिजिटल एजेंसी है, तो मैं क्या करता हूँ, एक बिजनेस करता हूँ, तो मैं यहाँ पे बिजनेस वाला चूज कर लूँगा और आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखिए कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने एक नया पेज और खुल जाएगा जिसमें भी आपसे सवाल पूछा जाएगा, what is the business name, मतलब what is the name of your business और website, आपको किस नेम से आपकी website क्रिएट करना है। आसान सवाल है, आप अपना आसान जवाब देते रहिए यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ वॉक्स मीडिया सॉल्यूशंस, जैसे मेरी website का नाम है ये ऑलरेडी, तो मैं यहाँ पे वॉक्स मीडिया सॉल्यूशंस और उसके आगे यहाँ पे लिख देता हूँ डॉट कॉम। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन देना है। मैं यहाँ पे बाद में डिस्क्रिप्शन लिख दूंगा, आप बाद में डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने एक नया पेज और खुल जाएगा जिसमें भी आपसे सवाल पूछा जाएगा, what do you want to create, और अब आपको यहाँ पे चूज करना है business card, multi pages website, start with a blank page option आपको दिख रहा होगा, लेकिन आपको ये चूज नहीं करना है, आपका सारा कुछ डेटा गायब हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, मल्टीपल पेजेस website का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे फिर से आपके कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपके सामने एक और नया पेज खुल जाएगा, फिर से आपसे सवाल पूछा जाएगा ऐड योर बिजनेस डिटेल्स, जिसमें आपको आपके बिजनेस की डिटेल्स आपको करनी है, भरनी है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए website लोगो लगा सकते हैं, बिजनेस एड्रेस लगा सकते हैं, बिजनेस ईमेल्स लगा सकते हैं, फ़ोन नंबर लगा सकते हैं, सोशल प्रोफाइल्स लगा सकते हैं। अभी मैं दोस्तों कुछ नहीं लगाऊंगा, आपको सिर्फ और सिर्फ बना के दिखा रहा हूँ। ये सब चीज़ें आप बाद में भी कर सकते हैं। अगर आप चाहे देखना चाहें तो यहाँ पे देखिए ऑप्शनल का आपको जो है ऑप्शन दिख रहा होगा, तो ऑप्शनल आप यानी कि इसको अभी छोड़ सकते हैं, स्किप कर सकते हैं, बाद में आप आराम से कर लेना। तो अभी हम क्या करेंगे, फिनिश सेटअप वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फिनिश सेटअप वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरी जो website है उसका नाम यहाँ पे आ गया है। ये देखिए box media solutions dot com का website का जो मेरा नाम आ गया है और ये जो थीम है, ये, जो टेम्पलेट आप देख रहे हैं ये मेरी website के अंदर अभी डल गया है। अगर मैं चाहूँ तो इसको बाद में पब्लिश कर सकता हूँ, लेकिन दोस्तों पब्लिश करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा ये जो आपका थीम है ये सिर्फ और सिर्फ आपका एक डेमो थीम है। अब आपको इसके अंदर चेंजेस और करेक्शन करने पड़ेंगे आपके अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले देखिए आपके यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा होगा excel is marketing, sorry excel in marketing. तो अगर आप चाहें तो इसको अपने अकॉर्डिंग, आप अपनी सर्विसेज के अकॉर्डिंग, प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग आप इसको चेंज कर सकते हैं। जिससे मेरा क्या है, डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी है, कंपनी, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा best digital मार्केटिंग कंपनी, इस प्रकार से मैं यहाँ पे लिख दूंगा। अगर इसमें मेरे को कुछ चेंजेस वगैरह करने हैं, हेडलाइन फर्स्ट है, हेडलाइन सेकंड है, तो मैं इसको अकॉर्डिंग भी यहाँ पे कर लूँगा। देखिए हेडलाइन सेकंड करके मैं छोटा कर सकता हूँ इसको, मेरे को साइड में करना है, बीच में करना है, इस तरफ करना है, वो भी मैं आप ईजिली कर सकता हूँ। बहुत सारे ऑप्शन आपको दिए हुए हैं यहाँ पे। और इस पर अगर आप और क्लिक करेंगे, पूरा सेलेक्ट करेंगे तो आप इसको बोल्ड भी कर सकते हैं। देखिए बोल्ड हो गया। आप इसको देखिए इस तरह से डिज़ाइन भी कर सकते हैं, आप इसके नीचे अंडरलाइन भी कर सकते हैं और अगर आप चाहे तो इसमें लिंक्स भी लगा सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे दे रखे हैं। तो इस प्रकार से आप अपना जो साइट का नेम है वो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आप यहाँ पे अगर नीचे और कुछ डिस्क्रिप्शन लिखना है तो आप यहाँ पे देखिए डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं, आपके सामने डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन भी है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बटन लगाने के कुछ ऑप्शन दिख रहे होंगे, हु वी आर, इसके अंदर एक बटन है और लिंक्स भी आप देख सकते हैं, सेटिंग का ऑप्शन भी दिख देख रहा होगा आपको। तो आप अपना और पेजेस अगर आपको बनाने हैं तो हु वी आर के अंदर आप अपना लिंक लगा सकते हैं। लर्न मोर वाला जो है आपको बटन दिख रहा है, इसके अंदर कुछ भी चेंजेस करना है तो देखिए आप बटन्स भी चेंज कर सकते हैं ईजिली, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको आपकी आ, आ, जो फ़ोटोज़ है उसके अंदर चेंज करना है, website की कुछ फ़ोटोज़ में चेंज करना है तो वो आप फ़ोटोज़ वगैरह भी इजीली चेंज कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। जैसे इस फोटो को चेंज करना है आपको तो इस फोटो पे क्लिक करना है आपको, और फोटो पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देखिए इसको अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सबमिट का ऑप्शन दिख रहा है। अगर आपको इसको चेंज करना है तो आप यहाँ एडिट इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और आप इसको चेंज कर सकते हैं। अपलोड इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप यहाँ पे एक नया फोटो भी अपलोड कर सकते हैं। अगर आप मेरे को कमेंट करेंगे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करेंगे और आप मेरे को कमेंट करेंगे कि ये जो मैं website बना रहा हूँ वो मैं आपको एडिट करके एक प्रोफेशनल website इसको कैसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं, वो अगर आपको सीखना है तो आप मेरे को कमेंट करेंगे और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करेंगे, तभी मैं आपको इस प्रकार के नॉलेजेबल वीडियोस और बना के देता रहूँगा और आपको सिखाता रहूँगा। अब नीचे हम चलते हैं दोस्तों। नीचे हम चलने के बाद दोस्तों अगर आपको कुछ और भी आपके बिजनेस के बारे में आपको ऐड करना है तो आप यहाँ पे देखिए ऐड कर सकते हैं। ये जो आपको टाइटल्स दिख रहा है वो आप इसको इजीली चेंज कर सकते हैं, जैसे कि we provide we provide SEO services, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। आप यहाँ पे <clears throat> आप यहाँ पे और भी लिख सकते हैं और अपना डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पे दे सकते हैं। इस प्रकार से आप डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हैं। और ये इमेज आपको दिख रही होगी, इमेज अभी आपको मैंने बताया, यहाँ पे देखिए अपलोड इमेज का वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपनी इमेज को अपलोड कर सकते हैं और चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे और नीचे चलता हूँ। नीचे चलने के बाद आपको यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पे SEO सर्विस ऊपर लिख दिया, तो आप यहाँ पे अगर दूसरा अगर आपको सर्विस लिखना है तो आप यहाँ पे जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Facebook Marketing Service, जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Facebook Marketing सर्विस। इस प्रकार से आप अपने अकॉर्डिंग आप लिख सकते हैं। और भी अगर आपको ऐड करना है तो और यहाँ पे देखिए इसको आप इजीली डुप्लीकेट भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए अगर आपको सेम टू सेम ऐसा कैसा चाहिए तो आप इसको डुप्लीकेट कर सकते हैं। यहाँ पे डुप्लीकेट पे क्लिक करते ही ये देखिए डुप्लीकेट पे जैसे मैंने क्लिक किया, अभी आप हमारे सामने दो ऑप्शन आ गए हैं, Facebook Marketing Services और यहाँ पे देखिए Facebook Marketing Services डुप्लीकेट मैंने कर लिए हैं। तो इस प्रकार से आप इसको डुप्लीकेट भी कर सकते हैं इजीली। आप एक जैसे ही दो कॉलम बना सकते हैं और अगर आपको ऐड ब्लॉक और करना है, यहाँ पे ब्लॉक ऐड करना है तो यहाँ पे यहाँ पे आप देखिए ब्लॉक भी ऐड कर सकते हैं। वो आपको किस प्रकार का ब्लॉक ऐड कर रहा है, यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस भी दिए गए हैं। देखिए बहुत सारे ऑप्शंस भी दे रखे हैं आपको, तो आप अपने अकॉर्डिंग एक ब्लॉक भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे ब्लॉक ऐड किया तो ये देखिए इस प्रकार से आपको देखिए कितना शानदार ब्लॉक यहाँ पे ऑटोमेटिकली ऐड हो गया। तो इस प्रकार से आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे ब्लॉक भी ऐड कर सकते हैं और उसके अंदर भी आप चेंजेस और इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं और अपनी साइट को और भी अच्छा डिज़ाइन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एड्रेस वगैरह और इसके डालने के ऑप्शंस मिल मिल आ, मिल रहे हैं। तो यहाँ पे आप रीच वाला ऑप्शन लगा सकते हैं, रीच वाला ऑप्शन लगा सकते हैं कि आप इसके थ्रू हमारे पास पहुंच सकते हैं। यहाँ पे आप थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और ये जो आपका बिजनेस का एड्रेस है, बिजनेस एड्रेस आप लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस प्रकार से आपको बिजनेस एड्रेस लगाना, ऊपर से ऊपर सारा काम हो जाएगा आपको। आप यहाँ पे फ़ोन नंबर भी लगा सकते हैं इस प्रकार से। देखिए इस प्रकार से आप फ़ोन नंबर लगा सकते हैं, आप यहाँ पे ईमेल भी लगा सकते हैं और कम्प्लीटली अपनी website को ईजिली डिज़ाइन कर सकते हैं। तो अभी दोस्तों ये आपका जो है कंप्लीट website डिज़ाइन हो गया, एक पेज आपका बन गया और नीचे भी आप देख सकते हैं ये फुटर जो है मेन्यू है, फुटर मेन्यू के अंदर भी मेरा voxmediasolutions.com का नाम आ रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपना एक लैंडिंग पेज बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और इसको डिज़ाइन करने के बाद अब आपको क्या पर करना पड़ेगा दोस्तों, पब्लिश का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहा है, तो पब्लिश वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। पब्लिश बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पे आपकी ईमेल को जो है कंफर्म करना है, आपकी ईमेल का वेरिफिकेशन आपको कंफर्म करना है और यहाँ से आप अपनी ईमेल को वेरीफाई कर सकते हैं। और वेरीफाई करने के बाद दोस्तों आपकी साइट यहाँ से पब्लिश हो जाएगी और आप अपनी website को चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं और आप अपनी website का जो लिंक है वो आप अपने कस्टमर और क्लाइंट को ईजिली भेज सकते हैं और आप अपने बिजनेस को ईजिली ग्रो कर सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपने स्टेप बाय स्टेप ये भी सीख लिया होगा कि आप अपने बिजनेस के लिए free में website kaise bana सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल जवाब है तो आप हमें नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए दोस्तों आप हमें वो भी कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। एक और चीज दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप एक स्टूडेंट है, आप एक एंटरप्रेन्योर है, हाउसवाइफ है और दोस्तों आप अपना करियर digital marketing में बनाना चाहते हैं तो आप हमारे साथ दोस्तों मिलकर काम कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप एक स्टूडेंट है, हाउसवाइफ है, जॉब पर्सन है और दोस्तों आप digital marketing सीखना चाहते हैं तो आप हमारे Official website पर विजिट कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप हमें कॉन्टेक्ट करके आप हमारा कंप्लीट digital marketing course सीख सकते हैं। लाइव क्लासेस हमारे साथ लेके आप डिजिटल मार्केटिंग में अपना करियर और फ्यूचर बना सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप एक बिजनेसमैन है, आप एंटरप्रेन्योर है, लोकल बिजनेस है, बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं तो आप हमारी दोस्तों Digital Marketing Services ले सकते हैं और सर्विसेज लेके अपने बिजनेस को ग्रो और एक्सपेंड कर सकते हैं और अच्छा खासा रेवेन्यू आप अपने बिजनेस के अंदर जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों वीडियोस लगातार देखने के लिए और चैनल सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूं दोस्तों आपको एक नई वीडियो में एक नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।